सो, सबसे पहले हम बात करेंगे mtar technology के बारे में। सो, उस कंपनी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। सो डायरेक्टली उस न्यूज के ऊपर जाने से पहले अगर हम स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि कल के दिन की बात करें तो दो सौ दो परसेंट की गिरावट, पिछले पांच दिन की बात करें तो सात सौ सात परसेंट डाउन, अगर हम एक मंथ की बात करें तो आज भी पौने पांच परसेंट की तेजी, बट एक टाइम पे ये तेजी बहुत अच्छा बना था, बट टॉप लेवल से अब हमें धीमे धीमे करके स्टॉक में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। और अगर हम सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ पे आज भी थर्टी, थर्टी से लेके थर्टी थ्री परसेंट डाउन। और मैक्सिमम की बात करें, जब से इसकी शुरुआत हुआ दो हज़ार इक्कीस मार्च में इसकी लिस्टिंग हुआ था, और तब से लेके देखा जाए तो फिर इक्कीस, बाईस, तेईस और अभी चौबीस के अप्रैल, मतलब तीन साल कंप्लीट हो चुका है स्टॉक को लिस्टिंग हुए। और तब से लेके अभी तक देखा जाए तीन साल में स्टॉक ने सिर्फ और सिर्फ अपने इन्वेस्टर को चौहत्तर से लेके पचहत्तर परसेंट के प्रॉफिट बना के दिया। हाँ, एक टाइम पे ये प्रॉफिट और भी कमाल के बने थे, जो कि नियर बाय डेढ़ सौ से लेके दो सौ परसेंट के आसपास, फिर अगेन गिरावट, फिर अगेन एक कमाल के प्रॉफिट बना था। अपने इस लेवल को भी उसने ब्रेकआउट देके एक ऑल टाइम हाई अचीव किया था नियर बाय तीन हजार के आसपास। बट जैसे मैं बार बार बोलता हूँ कि तेजी आना और उस तेजी को अगर सस्टेन, मतलब उस तेजी को अगर सस्टेन करके फिर आगे तेजी दिखाना हो तो उसके लिए कंपनी के नंबर अच्छे होना चाहिए, वो भी कंसिस्टेंसी अच्छे होना चाहिए। इसके तो नंबर ही खराब है, वो भी कंसिस्टेंसी खराब नंबर है, और उसमें अगर स्टॉक में तेजी आता भी है तो तेजी वो शॉर्ट टाइम का होगा, वो तेजी टिकेगा नहीं और धीमे धीमे करके जहां से स्टॉक की शुरुआत हुआ था स्टॉक उसी रेंज में आ जाएगा। आप देख सकते हो कि स्टॉक नियर बाय उसी रेंज के आसपास है। सो इस, इस पॉइंट के ऊपर हम दोबारा जरूर आएंगे, बट उससे पहले जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि कंपनी में एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया, जो कि एज ए इन्वेस्टर हमारे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और वो पॉइंट है दोस्तों कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न। सो किसी भी कंपनी की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न रहता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, जैसे कंपनी की क्वार्टरली नंबर इंपॉर्टेंट रहता है, खास करके mtar के तो और भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो सबसे पहले अगर हम प्रमोटर की बात करें, क्या प्रमोटर ने कोई चेंजेस किया है? क्योंकि प्रमोटर के मतलब प्रमोटर के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस इसलिए रहेगा क्योंकि प्रमोटर आपको पता है एक टाइम पे जब ये स्टॉक आज से तीन साल पहले बाजार में लिस्टेड हुआ था तब प्रमोटर के पास फिफ्टी परसेंट से ज्यादा स्टेक थे। अब धीमे धीमे वो फोर्टी परसेंट के नीचे भी आ चुका है, तो बहुत उन्होंने डिक्रीज किया। तो क्या इस बार उन्होंने अपने स्टेक में क्या कोई चेंजेस किया? तो बिल्कुल नहीं। जो स्टेक thirty seven percent point two six percent थे तो इस बार भी उन्होंने अनचेंज किया, कोई भी ज्यादा चेंजेस उन्होंने मतलब कोई भी चेंजेस किया नहीं। अच्छी बात है। एफ आई एस की बात करें, एफ आई एस ने जो लगातार बाइंग कर रहे थे दो तीन क्वार्टर से, अब इस क्वार्टर में थोड़े से पॉइंट में स्टेक अपना डिक्रीज किया, चलो चल जाएगा। अगर हम डीआईएस की बात करें, डीआईएस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा क्योंकि डीआईएस ने दो क्वार्टर में नियर बाय नियर बाय नौ परसेंट स्टेक बेचा है, एक जून क्वार्टर में और एक सितंबर क्वार्टर में। तो इस क्वार्टर में क्या स्टेक बेचा तो नियर बाय एक परसेंट के आसपास, आप रफली बोल सकते हो कि एक परसेंट के आसपास डीआई ने इस क्वार्टर में भी अपना स्टेक बेचा। तो जितने भी स्टेक एफ आई एस और डीआईएस ने बेचा तो उतने स्टेक और बाकी जो लास्ट में पब्लिक, तो पब्लिक ने खरीदा।
तो कैसे ऐसे एरोडिंग पैटर्न। चलो इस बार को हम एक ओके ओके हिसाब से भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि कोई बहुत बड़ा मेजर चेंजेस है नहीं, लेकिन फिर भी एफ एस और डी एस थोड़ा थोड़ा एक एक डेढ़ परसेंट का स्टेक बेचा है, तो हम तो इसे एक छोटा मोटा नेगेटिव पैटर्न के हिसाब से ही हम कंसिडर करके चलेंगे। और उसी के साथ साथ आपको ये भी पता है, ये जो प्रमोटर के पास 37% स्टेक है, ये पूरा स्टेक तो प्रमोटर के पास है नहीं, इनमें से भी कुछ परसेंटेज ऐसा है जो कि प्लेज ही रखा हुआ है। तो वो प्लेज वाले डेटा जो कि पिछले क्वार्टर में बहुत अच्छा इंक्रीज हुआ था, तो क्या इस बार में उन्होंने कोई चेंजेस किया, क्या थोड़े से कम किया या थोड़ा और भी ज़्यादा इंक्रीज किया? तो चलो हम उसको भी देख लेते हैं। तो अगर आप मनी कंट्रोल के वेबसाइट के ऊपर जाओगे, तो जो कि मैं उसी को ज़्यादा कवर करता हूँ और आपको उसी में दिखाता हूँ, तो उसमें देख सकते हो कि सिक्स साढ़े छः परसेंट से सीधा नौ सौ नौ परसेंट तक ये डेटा पिछले क्वार्टर में गए थे। तो इस बार के अभी तक तो इस वेबसाइट पे अपडेट हुआ नहीं, बट मैं आपको दूसरे अपडेट में दिखा दूँ, ये दिसंबर में कितने थे, 9.16%। और अभी अगर हम इस क्वार्टर में देखें, मार्च क्वार्टर में, ये दूसरी वेबसाइट है, तो ये रहा प्रमोटर 37%। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो नीचे आपको ये प्लेज वाला डेटा देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा 9.16%। तो इस क्वार्टर में उन्होंने near by half percent stake unpledge किया, यानी कि डिक्रीज किया, जो कि एक अच्छे पॉइंट तो छोटा मोटा अच्छे पॉइंट तो जरूर हम बोल सकते हैं, क्योंकि छोटी कंपनी है, छोटी कंपनी में अगर प्लेज ज्यादा रखा होता है तो एक बहुत बड़ा नेगेटिव, बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट बन जाता है, बहुत बड़ा। तो ठीक है कि हाफ परसेंट स्टेक उन्होंने अनप्लेज किया, जो कि एक अच्छे पॉइंट तो हम जरूर कंसिडर करेंगे, बट इससे ज्यादा हमें खुश नहीं होना है, क्योंकि हमारा मेन फोकस रहेगा कंपनी के नंबर के ऊपर। हाँ ठीक है, अनप्लेज की अच्छी बात है, लेकिन उसकी वजह से स्टॉक में तेजी नहीं आएगा। स्टॉक में अगर तेजी आना है, कमबैक आना है, तो भाई उसके लिए आपका फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, यानी कि आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, जो कि दूर दूर तक डेढ़ दो साल से तो नजर भी नहीं आएगा। देख सकते हो आप, कोई ग्रोथ ही नहीं है, बल्कि कंपनी के लगातार तो नंबर खराब ही हो रहा है। 200 करोड़ से सेल्स कम होकर अभी सीधा 118 करोड़ के आसपास, तो मतलब स्टॉक कहाँ से परफॉर्म करेगा। तो ठीक है, तो आ, तो mtar technology की बात करें तो इस बार के जो Q4 के नंबर आएगा वो तो और इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि आपको पता है कि मैनेजमेंट ने खुद ही बोल दिया था कि कंपनी के क्वार्टर टू थ्री और क्वार्टर फोर के नंबर और भी ज्यादा खराब आने वाले हैं। तो हमने तो क्वार्टर फोर के थ्री के नंबर देख लिया कि जितना मैनेजमेंट ने कहा था कि उससे ज्यादा ही खराब आए, तो स्टॉक नंबर के बाद 10-12% गिरा। तो इस बार के भी नंबर खराब ही आने वाले हैं, ऐसा मैं नहीं मैनेजमेंट बोल रहा है। बट कितने खराब, क्या 118 करोड़ से भी नीचे सेल्स आएगा? क्या आपके जो नेट प्रॉफिट है जो अभी 11 करोड़ के आसपास है, एटलीस्ट दो डीट के दो डीट को नंबर को मेंटेन कर रहे हैं, तो क्या अभी ये 5 करोड़ 6 करोड़ 7 करोड़ इस प्रकार के क्या आप नेट प्रॉफिट दिखाओगे? अगर ऐसे नंबर दिखाओगे तो बिल्कुल भी बाजार अप्रिशिएट करेगा नहीं, बाजार इस नंबर को और भी अच्छी तरह से डिप्रिशिएट कर सकता है। और ये जो स्टॉक टॉप लेवल अभी लगभग 38 से लेकर 40% डाउन है, तो ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है कि नंबर अच्छा है तो स्टॉक गिरेगा नहीं, और भी गिर सकता है। एक टाइम पे 52% गिरा था, मतलब अभी और 10-12 परसेंट ईजिली गिर सकता है, 1700 1800 पे है, 1200 पे भी आ सकता है अगर बहुत ज्यादा खराब नंबर हुआ तो। और उसी के बीच में गाइडेंस तो और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि मैनेजमेंट का जो गाइडेंस था वो अभी तक था कि कंपनी के क्यू फोर तक के नंबर खराब आने वाले हैं। मान लो क्वार्टर फोर के नंबर खराब आता है और मैनेजमेंट बोल देता है कि भाई हमारे जो आगे के भी नंबर आने वाले एफ आई ट्वेंटी फाइव से quarter one, quarter two, quarter three, quarter four वो भी खराब आएगा ऐसे ही, तो, तो स्टॉक का फिर बारह बज गया, स्टॉक तो और भी गिरेगा। और मैनेजमेंट ने बोल दिया कि भाई क्वार्टर फोर के नंबर खराब है लेकिन आगे जो नंबर आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर से अच्छे आएंगे, तो शायद से खराब नंबर को भी बाजार अप्रिशिएट कर सकता है। तो इसीलिए कोई डिस्काउंट को देख के जाने के बारे में सोच रहा है, कोई एग्जिट करने के बारे में सोच रहा है, कोई डिस्काउंट को देख के एवरेज करने के बारे में सोच रहा है, तो उनके लिए सेम चीज़ है कि हाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छे डेटा रहा, प्लेज उन्होंने अनप्लेज किया पर हाफ परसेंट, अच्छी बात है, बट फिलहाल ये एवरेज और फ्रेश बाय के लिए रेडी है नहीं जब तक कंपनी के नंबर ना आए। तो नंबर तक रुक जाओ, नंबर देख लो, गाइडेंस देख लो, उसके अकॉर्डिंगली आपको खुद समझ में आ जाएगा क्या अभी इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है या थोड़ा और वेट करके चलना चाहिए। और एक दमदार company KPI green energy limited. So KPI green की बात करें, हाँ इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो mtar के कंपनी में बहुत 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 फाइव एक्स टेन एक्स कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे हैं। आप इस सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस से देख सकते हो कि स्टॉक सिक्स मंथ वाले को भी 225% प्रॉफिट बना के दिया, वो भी ब्रेकआउट के करीब है। हाँ, जिन्होंने एकदम 1900 के आसपास बाय किया, साथ से उन्हीं के पोर्टफोलियो में नियर बाय डेढ़ सौ पॉइंट डाउन है, लगभग छह सात परसेंट डाउन है, जो कि बाजार में ये चीजें चलते रहते हैं। कभी ऐसा नहीं होगा कि स्टॉक टॉप बनाने के बाद फुल स्टॉप लग जाएगा, आप स्टॉक कभी हिलेगा नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हर स्टॉक टॉप लेवल से कितना भी अच्छा कर ले दो चार परसेंट डाउन ही होता है। सो kpi green की बात करें तो इसमें भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि एज अ इन्वेस्टर हमें ये चीजें पता होना चाहिए। और सेम इसकी भी शेयर होल्डिंग पैटर्न और इसकी भी share holding pattern same KPIT KPIT से भी बहुत खतरनाक, मतलब mtar से भी बहुत खतरनाक है। सो ऐसा क्यों? चलो, उसको ऊपर भी हम जरूर आएंगे, बट सबसे पहले आ, किसने क्या चेंजेस किया, क्या प्रमोटर ने कोई चेंजेस किया? क्योंकि छोटी कंपनी है भाई, तो सबसे ज्यादा हमारा प्रमोटर के ऊपर ही फोकस रहेगा, क्योंकि अगर प्रमोटर कोई अपने कंपनी के ऊपर ट्रस्ट नहीं है तो हम क्यों ट्रस्ट करें, अगर वही निकलते जाएगा तो। तो हाँ, अगर प्रमोटर की बात करें तो नहीं, प्रमोटर ने कोई भी चेंजेस किया नहीं, जितने थे 53% तो, तो इस क्वार्टर में भी उन्होंने उतने रखे, यानी कि अनचेंज ही किया उन्होंने। एफ I S की बात करें तो एफ I S ने, हाँ एफ I S जो लगातार बाइंग कर रहे थे दो ढाई परसेंट से पाँच छः परसेंट तक, इस बार near by point four zero percent stake उन्होंने डिक्रीज किया। बाकी डी एस की बात करें, हाँ डी एस ने भी जो दो परसेंट स्टेक थे अब इसी हाफ परसेंट यानी कि डेढ़ परसेंट स्टेक उन्होंने डी एस ने भी डिक्रीज किया। और जो एफ I S और डी एस ने माल बेचा वो पूरा माल और कोई नहीं, पब्लिक ने खरीदा 38 से 40, मतलब दो परसेंट स्टेक पब्लिक ने खरीदा। तो कैसा सिग्नल है? देखो एफ I S और डी एस अगर थोड़ा बहुत होता है तो एक कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ कुछ तो उस कंपनी में बात होगा, तभी ये F S D S public के पैसा वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ऐसे कंपनी में, कुछ तो बात हो सकता है। बट इसका अर्थ ये भी नहीं कि एफ एस डी एस अगर एग्जिट हो रहा है तो कंपनी खराब है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमें कंपनी के परफॉर्मेंस देखना चाहिए, कंपनी कमाल के परफॉर्मेंस दे रहा है तभी तो स्टॉक तीन साल में पांच साल में लोगों को माला माल रिटर्न बना के दिया है।
तो शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो हम इसे बहुत खराब ना बहुत अच्छे कंसिडर करेंगे, एक ओके के हिसाब से ही कंसिडर करके चलेंगे। देन आपको ये भी पता है कि प्रमोटर के पास जो भी स्टेक है 53%, ये भी पूरा स्टेक उनके पास है नहीं, इसमें से भी कुछ कुछ नहीं बहुत ज्यादा परसेंटेज उन्होंने प्लेज रखे हुए हैं, जो कि दिसंबर के हिसाब से 45%। तो क्या इस बार उन्होंने कोई चेंजेस किया? तो फिर से आ जाता है हम दूसरे वेबसाइट के ऊपर, तो प्रमोटर के पास 53%, और जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो प्लेज वाला डेटा है पिछले क्वार्टर में 45.52% थे, तो इस बार भी 45.5%, यानी कि जो प्लेज वाले डेटा थे उसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ, ना उन्होंने प्लेज किया और ना उन्होंने अनप्लेज किया थोड़ा भी परसेंटेज। तो फिर भी हम चलो एटलीस्ट अच्छी बात है कि उन्होंने अपने प्लेज वाले डेटा को और इंक्रीज नहीं किया, तो हम चाहते हो इसे इंपॉर्टेंट या पॉजिटिव पॉइंट के हिसाब से कंसिडर करके चल सकते हैं। बट इससे भी ज्यादा और इंपॉर्टेंट चीज रहने वाला है कंपनी के नंबर, क्योंकि लगातार कंपनी के नंबर ग्रो हो रहे हैं तो स्टॉक उसी हिसाब से ग्रो हो रहा है। तो देख सकते हो कि स्टॉक तो सीधा अपने अर्निंग को भी ऊपर है, तो इसी अर्निंग को मेंटेन रखना है, तो ये वाले अर्निंग यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे, तभी जाके स्टॉक की तैयारी मेंटेन रहेगा और स्टॉक आगे भी फर्दर आगे भी फर्दर इसी प्रकार की तेजी ये दिखा सकते हैं। अदरवाइज जिस प्रकार के रिटर्न बना के दिए तो शायद से फिर से एक हेल्दी गिरावट के लिए, जो गिरावट इस सिक्स मंथ के बीच में दो तीन बार दिखाए थे बीस परसेंट पच्चीस परसेंट, साथ से फिर से इस प्रकार के गिरावट आ सकता है अगर कंपनी के नंबर बाजार को अच्छे ना लगे तो। और आपको पता है ये तो सर्किट में चलने वाले स्टॉक, नंबर खराब आया तो क्या पता लोअर सर्किट भी लग सकता है, नंबर बहुत अच्छा है क्या पता अपर सर्किट लग के सीधा आपको ढाई हजार तीन हजार पे भी जा सकता है। अच्छी कंपनी फ्यूचर में और भी अच्छा करेगा, बट शॉर्ट टाइम वालों या फ्रेज बाइंग वालों थोड़ा इग्नोर करो अभी, तब तक 24 या 25 को नंबर है, नेक्स्ट इसी हफ्ते नंबर आने वाले, नंबर तक रुक जाओ, नंबर को देख लो, उसके अकॉर्डिंगली बड़ी आप बड़ी सेफली आप अपनी डिसीजन आप इसमें ले सकते हो।